इस वीडियो में हम बाचित करने वाले हैं UPSC CAC मेंज 2024 रिटेन इग्जामिनेशन रिजल्ट के उपर और कितना वक्त लग सकता है और कितना इंदजार करना पड़ सकता है इन थमाम चीजों के उपर हम बाचित करने वाले हैं इसके अलाबा कोई आपका डाउट हो परसनल तो एक्जामिनेशन रिलेटर वो आप अराम से पुछ सकते हो कमेंट बॉक्स नो कमेंट करके और अब हम बात करते हैं डेट के उपर तो देखो गाइस काफी authentic sources से ये information आया है यानि कि इसके साथ आप go through हो सकते हो 10 December एक निर्धारित डेट है और कहा गया है कि 10 December को UPSCAC जो मेंस 2024 है इसका result आपको देखने को मिल सकता है यानि कि 10 December अपने calendar में mark कर लो अगर इस date को delay अगर करती है अगर इस date पर नहीं आता है तो फर्दर हम देखेंगे कि next date कौन सा होगा लेकिन अभी आप 10 December लेकर के जो माइंड के अंदर because साड़ी जितने भी authentic sources है सबी लोगों ने अभी 10-10 December ही कहा है तो आप ये date लेके चल सकते हो तो इस वीडियो मेंस इतना ही रखते है मित्रो मिलत रखते है मित्रो मेंस लोगों चल सबस्तने हैं झाइद कि दितना हम रखते हैं की लोगों डही है चल सकते हो आता है